और यहाँ अपना गाड़ी में इतना माल पलटी हो गया, यहाँ से माल पलटी होना स्टार्ट हो गया। ये गोदाम है भैया का, यहाँ से माल पलटी हो रहा है। आज तो हम लोग के लिए बेहद दुख वाला बात है कि हम लोग को भाड़ा नहीं मिला है। 7,500 मेरा भाड़ा नहीं मिला, 7,500 गोलू का भाड़ा नहीं मिला। So hey guys, welcome back to my new vlog. तो आ गए फिर से एक और न्यू वीडियो के साथ। और अपना गाड़ी जो कि धनबाद से खाली करके आए थे तो अपना घर के पास आ गए थे लेके। और अपना गांव का भी कुछ इस तरह से है, पूरा गांव का रोड देखिए कितना ख़राब है। और अभी फिर से लोडिंग करने के लिए जाना है। अभी शाम का 4 बजा हुआ है, अभी लोडिंग करने के लिए जाना है। दरभंगा का लोडिंग है अपना, जैसा कि आप सभी को बताए थे कि आज दूर का लोडिंग करेंगे। तो गाड़ी थोड़ा थोड़ा गंदा हो गया तो इसमें पानी मार लेंगे अभी, क्योंकि जब सुधीर भैया के घर के पास गाड़ी लगा हुआ रहता है तो सुधीर भैया गाड़ी धो देते हैं, तो यहाँ अपने से धोना पड़ेगा। तो यहाँ अभी गाड़ी में थोड़ा सा पानी मार लेते हैं, उसके बाद फिर यहाँ से निकलेंगे। और यहाँ पर अपना गाड़ी का धोना वगैरह हो गया, तो यहाँ से निकलते हैं। और इस वाले वीडियो को भी यहीं से कंटिन्यू कर रहे हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो यहाँ से निकलते हैं, पहले करते हैं गाड़ी स्टार्ट। और अभी अपने घर से निकल के यहाँ मेन रोड पर आ गए और अभी जाना हमको हजारीबाग के साइड में, जहाँ की अपने गाड़ी में गोभी लोडिंग होगा अभी। और फिर गोभी लोडिंग करके जाना फिर हमको खीरा लोडिंग के लिए। पहले गोभी लोडिंग करने के लिए इसलिए जा रहे हैं क्योंकि व्यापारी को भी दिखाना बहुत जरूरी है कि गोभी किस तरह का अपने गाड़ी में लोडिंग हो रहा है, इसलिए पहले अपना गाड़ी में गोभी लोडिंग करके आएंगे, उसके बाद फिर खीरा लोडिंग के लिए जाएंगे आगे। तो यहाँ से चलते हुए मयातू साइड में जाना है। तो अपने गाड़ी में डीजल वगैरह सब कुछ ले लिए हम पहले ही। तो यहाँ से चलते गोदाम जाना पड़ेगा और गोदाम में अपना गोभी भर के कंप्लीट रखा हुआ, तो वहीं से फिर लेके फिर हमको दूसरा जगह पर जाना पड़ेगा। और अभी पहुंच चुके हैं गोभी के दुनिया में। ये मयातू है, इधर जितना भी है उधर गोभी लगा हुआ है। और अभी हजारीबाग में अगर गोभी निकल रहा है तो सिर्फ यहीं से निकल रहा है। तो यहाँ से आगे अपने व्यापारी का गोदाम है जहाँ की हमको जाना है। और जो मेरा पार्टी है दरभंगा वाला पार्टी, वो बोले कि गोभी का वीडियो बना के भेजने के लिए कि कैसा क्वालिटी वाला गोभी है कि क्या है। तो ये देखिए पूरा गोभी लगा हुआ है। और अभी यहीं से सिर्फ हजारीबाग से गोभी यहीं से निकल रहा है। और जितना दूर आप सुल्ताना साइड में जाइएगा उतना दूर में सिर्फ इधर गोभी लगा रहेगा। मतलब यहाँ पर जितना ही खेत बाड़ी है सारा में सिर्फ गोभी लगा हुआ रहता है। एकदम पूरा गोभी का दुनिया है समझिए तो हजारीबाग में है। तो यहाँ से चलते हैं गोदाम में, पहले वहाँ पर देखते हैं कहाँ पर गोभी है। और यहाँ अपना गाड़ी में इतना माल पलटी हो गया, यहाँ से माल पलटी होना स्टार्ट हो गया। ये गोदाम है भैया का, यहाँ से माल पलटी हो रहा है। इधर देखिए पूरा गोभी लगा हुआ है और इधर भी देखिए पूरा गोभी लगा हुआ है। मतलब कि पूरा गोभी का दुनिया में आ गए हैं। इतना मेरा गाड़ी लोडिंग हुआ। अभी 30 पानी और लोडिंग होगा, इसके बाद फिर यहाँ से निकलेंगे चानो, वहाँ पर खीरा लोडिंग होगा। तो यहाँ से अपना माल पलटी करवाते हैं फटाफट से। और अभी यहाँ पर अपना आधा गाड़ी लोडिंग हो गया है। तो यहाँ से चलते हैं दूसरा जगह पर जहाँ की हमको खीरा लोडिंग करना है। और पहली बार अपने साथ में हुआ कि आधा घंटा में अपना गाड़ी आधा लोडिंग हो गया, क्योंकि सिर्फ बुलाया और यहाँ आए और माल का सिर्फ फोटो खींचे और व्यापारी को भेजे और अपना गाड़ी लोडिंग हो गया। अच्छा था।
बहुत अच्छा हुआ। तो यहाँ से भी दूसरा पॉइंट पर जाना है जो कि चानो जाना है, कोलम्बस कॉलेज के आगे। तो यहाँ से चलते हैं, यहाँ से 10 या 15 किलोमीटर दूर है और वहाँ पर अपना फुल गाड़ी लोडिंग हो जाएगा। और यहाँ से भी निकल रहे गाँव वाले रास्ते से। और अभी शाम का 6 बजे और फाइनली हजारीबाग इन हो गए, मतलब 10 किलोमीटर आ गए हैं। और यहाँ से फिर 10 किलोमीटर जाना हमको चानो साइड, कोलम्बस कॉलेज के साइड में। तो यहाँ से हजारीबाग टाउन भी पार करते हैं क्योंकि टाउन में बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है। और हजारीबाग में बहुत जगह पर नो एंट्री भी है, तो नो एंट्री से बच के भी जाना है हमको। नो एंट्री मतलब घुसना नहीं, नो एंट्री साइड से जाना है। तो यहाँ भी खिरगांव पहुंचे हुए, यहाँ से भी बिना नो एंट्री वाले रास्ते में चलेंगे। उसके बाद फिर हम लोग चानो जाएंगे। चानो में अपना खीरा भी आ गया, तो पार्टी भी कॉल कर दिया कि खीरा आ गया, तुम जल्दी आओ। और अभी पहुंच चुके हैं जहाँ की अपना लास्ट माल पलटी होगा। तो यहाँ अपना गाड़ी से माल भी उतर रहा है और यही वाला खीरा है और उस वाले गाड़ी से खीरा उतरेगा और वही खीरा लेके फिर हमको जाना है। और अभी शाम का 7 भी बजने वाला है, तो यहाँ से फटाफट से मिलजुल कर माल भी हमको लोडिंग कराना पड़ेगा। तो मिलजुल के माल भी लोडिंग करवा लेते हैं भाई लोग से। और गाइस अभी रात का 8 बजने वाला है और अभी मेरा गाड़ी लोडिंग हुआ, तो यहाँ से भी निकल गया। अभी अपना रस्सी तिरपाल सब कुछ हो गया, तो यहाँ से निकल रहे। और अभी अपना समझिए तो लेट हो गया क्योंकि कोबी का गाड़ी है और ये सिमरिया पुल में सटता है। तो यहाँ से फटाफट से भी निकलते हुए भोलू को लेना है साथ में, उसके बाद फिर यहाँ से निकलेंगे। अपना पार्टी एडवांस वगैरह सब कुछ डाल दिया है, तो यहाँ से निकल रहे हैं अभी। और अभी पहुंच चुके हैं टोल के पास, यहाँ से आधा किलोमीटर में टोल है। और यहीं हम लोग होटल में खाना खाते हैं, तो टाइम नहीं है इसलिए खाना पैकिंग करवा लिया अपना। तो अभी जाएंगे होटल और वहाँ से होटल से खाना लेंगे और उसके बाद फिर यहाँ से निकल जाएंगे। अभी पहुंचे हुए बारी, अपना पेट्रोल पंप में ड्रामा हो गया था, तो आगे बरी चौक है और साथ में फिर से भोलू को ले लिए। और अभी तक खाना पीना कुछ नहीं खाया है, तो यहाँ से चलते हैं, कहीं पर देंगे इसको गाड़ी चलाने के लिए, तब तक फिर हम खाना खाएंगे। तो यहाँ चौक है और हम लोग आज फिर से रजौली होके जाएंगे, पटना होके नहीं जाएंगे। और अभी आ गए रजौली घाटी में और अभी रजौली घाटी उतर रहे, इधर भोलू ड्राइव कर रहा है क्योंकि अभी खाना खाने के लिए हम इस साइड में आए थे, तो जब तक इसका मन करेगा तब तक चलाएगा। और यहाँ भी हम लोग घाटी उतर रहे, उतरना स्टार्ट ही किया, कुछ दूर उतरे घाटी और यहाँ से 10-15 किलोमीटर और है घाटी। और देखिए यहाँ पर टर्निंग है, अचानक से देखिए बस आ गया। और अभी पहुंचे हुए बॉर्डर, यहाँ पर दारू का चेकिंग करवाना है। इधर देखिए लाइन, ट्रक साइड वालों में भी घुसना पड़ता है, गाड़ी यहाँ स्कैन होता है, उसके बाद फिर हम लोग को आगे करना पड़ता है। और अभी पहुंचे हुए बरौनी पुल और अपना गाड़ी देखिए इतना हाइट था जो कि वहाँ हाइट वाला बैरियर में सट गया था अभी गाड़ी अपना। तो हम माल के ऊपर फिर चढ़ के उसको फिर हल्का सा गिंजे, उसके बाद फिर माल नीचे हुआ, तब फिर गाड़ी पार किए। तो यहाँ वेट कर रहे हैं खुलने का, खुलेगा उसके बाद फिर जाएंगे जीरो में, तो वहाँ से चाय पियेंगे। यहाँ वेट करते हैं। और गाइस अभी भोर का 3:30 बजा हुआ है और हम लोग दरभंगा इन हो गए। अभी दरभंगा वाला गली में चल रहे हैं और यहाँ से आगे मंडी है, वहीं पर जाएंगे। और यहाँ से मंडी सिर्फ 3 किलोमीटर है, ये गली में हमको 3 किलोमीटर जाना पड़ेगा। और आज का ब्लॉग उतना खास नहीं बना पाए क्योंकि बहुत सारा प्रॉब्लम हम लोग को हुआ रास्ता में। शुरू में अपना गाड़ी लोडिंग में ही प्रॉब्लम हो गया, जिसके कारण हम 4 बजे गए थे लोडिंग में। उसके बाद फिर जब हम लोग का फोन पे पर एडवांस आया तो उसको जब हमने पेट्रोल पंप में जब पेमेंट किया तो फिर प्रोसेसिंग में चल गया, उसमें फिर पूरा पेट्रोल पंप वाले के साथ पूरा बहसबाजी हो गया। उसके बाद फिर हम लोग जब बॉर्डर में आए तो फिर बॉर्डर में भी बहुत ज्यादा दिक्कत हुआ हम लोग को, क्योंकि टीपी को लेके या तो ओवरलोडिंग को लेके बहुत ज्यादा परेशान किया।
उसके बाद फिर बरौनी पुल में भी जाम में फंस गए हम लोग आधा घंटा, और फाइनली भी 3:30 बजे पहुंच चुके हैं मंडी। अभी पार्टी का कॉल आया, पूछे भैया कहाँ पहुंचे, तो बता दिया कि 10 मिनट में हम लोग मंडी घुस जाएंगे। तो यहाँ से चलते हैं मंडी में, लगाते हैं गाड़ी। और ये वाला वीडियो जरा सा भी बनाने का मन नहीं था मेरा, लेकिन आप सभी को दिखाना भी जरूरी है किस तरह से हम लोग अपना भाड़ा खोजते हैं, किस तरह हम लोग झेलते हैं, किस तरह झेल कर मंडी पहुंचते हैं। तो यहाँ से ज्यादा नहीं, 2 से 2.5 किलोमीटर और बचा हुआ है मंडी, तो चलते गाड़ी लगाते हैं। अभी व्यापारी से बात हुआ तो बोले कि मंडी में कोई भी गाड़ी नहीं आया, तो कोई दिक्कत वाला बात नहीं, हम लोग कोई भी दिक्कत नहीं, कोई नहीं डांटेगा, क्योंकि 3:30 बजे घुस गए हैं। और अभी घुस चुके हैं मंडी में। और देखिए एक सिर्फ बड़ा गाड़ी है, एक पिकअप है इधर, और आगे में अपना गाड़ी खाली होगा तो आगे में लगाते हैं अपना गाड़ी अभी। और अभी Darbhangamandi 10 मिनट के अंदर देखिए कितना ज़्यादा ब्लॉक हो गया, सिर्फ बड़ा बड़ा गाड़ी घुस रहा है। आज सावन का स्टार्टिंग है इसीलिए, आज फर्स्ट सोमवार है इसीलिए। और अभी रस्सी तिरपाल खोलने के लिए चढ़े हैं गाड़ी पर, रस्सी खोल लिए है, बस सिर्फ तिरपाल समेटेंगे यहाँ पर। और अभी हम लोग दरभंगा पार करके समस्तीपुर वाले रास्ते में है, और अपना भाड़ा किराया भी ले लिए। और सुधीर भैया भी साथ में आ गए। सुधीर भैया भी आज दरभंगा आए थे, और सुधीर भैया सब लेट से आए थे, जिसके कारण इन लोग को भी भाड़ा अभी तक नहीं मिला है। और सुधीर भैया जो गाड़ी लेकर आए थे, भोलू लेकर आ रहा है, भोलू और सुजीत। और यहाँ से फिर जाम से निकलते हैं, उसके बाद फिर आप लोग से बातें करते हैं। तो गाइस अभी समस्तीपुर वगैरह पार करके भी मुसरी घरारी वाले रास्ते में आए। यहाँ से बरौनी सीधे जाएंगे और इधर से मुसरी घरारी जाता है। और अभी भोलू सबका वेट कर रहे हैं। और आज तो हम लोग के लिए बेहद दुख वाला बात है कि हम लोग को भाड़ा नहीं मिला है। 7,500 मेरा भाड़ा नहीं मिला, 7,500 भोलू का भाड़ा नहीं मिला। सुधीर भैया सब लेट से आए थे, लेकिन हम तो 3 बजे 3:30 बजे तक घुस गए थे, लेकिन मेरा भी भाड़ा रोक दिया है। तो यहाँ से चलते हुए हजारीबाग और देखते हैं लोडिंग है कि क्या है। और सुधीर भैया तो बहुत ज्यादा उदास है क्योंकि रात भर वो सब भी गाड़ी खींच के आए थे। और आप सब कमेंट करके इसी जरूर बताइएगा कि ये कहाँ का सिस्टम है कि ये गाड़ी का मंडी फेल होगा तो दूसरा गाड़ी का भी भाड़ा काट लिया जाएगा। और मेरा इस गाड़ी का भाड़ा 7,500 बचा था, और सुधीर भैया जो गाड़ी लेके आए थे उसका भी 7,500 बचा था, मतलब 15,000 हम लोग का भाड़ा रोक दिया है। तो कंफर्म ही नहीं किया कि देगा कि नहीं देगा, तो हम लोग को बोला जाओ हजारीबाग जाओ, अगर जैसा भी होगा फोन पे पर डालेंगे ना तो फिर वहाँ भी जाके बहुत ज्यादा पंचायत करना पड़ेगा हम लोग को। और इसी कारण से अभी तक हम लोग चारों जन में से कोई भी अभी तक चाय भी नहीं पिया, कुछ नाश्ता भी नहीं किया, और कंटिन्यू भी घर के लिए चल रहे हैं। और देखते हैं आज अपना लोडिंग है कि क्या होता है। ब्लॉग बनाने का जरा से भी मन नहीं कर रहा, एकदम टेंशन से दिमाग खराब हो गया कि रात भर हम लोग जग के आए हैं, इतना गाड़ी खींच के आए और फिर हम लोग को भाड़ा भी नहीं मिला। कमीशन का बात ही छोड़ दीजिए, भाड़ा ही नहीं मिला तो कैसा लगेगा, आप लोग सोच सकते हैं। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइए कि अच्छा हुआ कि खराब हुआ हम लोग के साथ में। और यहाँ से हम लोग को बिना भाड़ा दिए हुए छोड़ दिया है। बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद गाड़ी खाली किया था, उसके बाद बोला जाओ जो भी होगा वहां पर जाके बताएंगे। और इस तरह का सिस्टम में बहुत ज्यादा दिमाग भी खराब होता है। सुधीर भैया से तो बहुत ज्यादा दिमाग खराब है, भोलू का भी बहुत ज्यादा दिमाग खराब है। और अभी हम लोग पहुंचे बरौनी, और यहाँ आगे बरौनी जीरो मेल है, तो वहीं से हम लोग को जाना है सीधे। और यहीं रात में RTO DTO सब कुछ रहता है, जिसमें कि ओवरलोडिंग का चालान यहीं पर होता है इसी वाले गोल चक्कर में। तो आप लोग भी अगर रात में आते हैं तो बहुत ज़्यादा संभाल के आइए। यहीं पर कहीं कांटा घर है, वहीं पर चालान करता है लेके जाके। यहाँ से भी हमको सीधा जाना है, इस साइड बेगूसराय जाता है, तो यहाँ से हम लोग को सीधे जाना है बरौनी पुल पर।
और अभी 10 भी बजने वाला, हम लोग नाश्ता या चाय कुछ भी नहीं पिए हुए हैं। तो यहाँ चलते देखते बरौनी साइड में कहीं अगर चाय का दुकान होगा तो चाय पी लेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा भूख भी लग रहा है, और नाश्ता भी कर लेंगे। और यहाँ से बरौनी पुल या सिमरिया पुल जो आप लोग बोलते हैं वो यहाँ से 3 किलोमीटर है। तो अभी इसी वाले रास्ते में चलेंगे और 3 किलोमीटर में पुल है, जहाँ की अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा भीड़ और बहुत ज़्यादा जाम भी लगने लगा है, जो कि कांवड़ यात्रा के कारण पूरा जाम लगने लगा है। तो चलिए आप सभी को दिखाते हैं, अगर पॉसिबल होगा तो दिखा देंगे किस तरह से अभी यहाँ घाट बनाया हुआ है, यहाँ से कांवड़ यात्रा निकलता है। तो यहाँ से चलते हैं अभी बरौनी पुल पर पहले। और यहाँ से चेक कीजिए पूरा एकदम जल उठाने का एकदम तैयारी में एकदम सारा दुकान लगा हुआ है, जो कि यहाँ से कांवड़ यात्रा बहुत ज्यादा निकलता है, क्योंकि जो बरौनी पुल है वो गंगा नदी पर है इसीलिए। और यहाँ से जल उठा के बहुत दूर दूर भाई लोग जाते हैं, क्योंकि तीर्थ यात्रा करते हैं, पैदल जाते हैं, या नदी में जाने का नीचे से रास्ता है, वहीं से फिर वो लोग नदी में जाते हैं और जल उठा के फिर यहाँ से जहाँ जहाँ उन लोग का मन होता है वहाँ वहाँ पर जाते हैं। यहाँ आगे बरौनी पुल और बरौनी पुल में भी जाम भी लग रहा है, तो इसी कारण से लग रहा है जल उठाने के कारण में। तो अभी उस साइड में जितना भी घाट के किनारे जितना भी तैयारी हुआ है सारा जल उठाने के लिए तैयार हुआ है। नीचे में ट्रेन जा रहा है इसीलिए, और पुल भी एकदम हिल रहा है तो डर भी लग रहा है। उधर सुजीत वाला गाड़ी है, तो चलते हैं गाड़ी में बैठते हैं, क्योंकि ट्रेन चल रहा है तो ज्यादा ही पुल हिल रहा है इसीलिए। और डर इस चीज का लगता है कि हमको तैरने के लिए नहीं आता है, अगर पुल में कुछ हो जाएगा तो डूबेंगे, तो हम तैरना हमको नहीं आता है तो फिर दिक्कत है। अभी ट्रेन पार हो रहा है, पूरा एकदम पुल हिला दे रहा है, एकदम डर से हालत खराब हो गई, इसलिए गाड़ी में अपना के बैठ गए। तो यहाँ भी लाइन भी क्लियर होने वाला है, देखिए पूरा जाम में लगे हुए हैं, इधर भी पूरा देखिए जाम लगा हुआ पीछे तक। लेन खुलने से पहले भी अपना गाड़ी में बैठ के रहना है। और अभी यहाँ से पूरा गंगा नदी का व्यू चेक कीजिए, देखिए पूरा जल स्तर पूरा बढ़ गया, पूरा पानी का स्तर पूरा बढ़ गया गंगा नदी में। और पता नहीं कब Bihar अचानक से भर जाएगा, इसका भी कोई गारंटी नहीं। और यहाँ देखिए पुल का काम हो रहा है, उस साइड का लेन अभी क्लियर हो गया पूरा पूरा, तो अभी अपना लाइन भी खुलने वाला है। और अभी जाम खुल गया तो यहाँ से निकल रहे हैं, आज ज्यादा जाम नहीं था, यहाँ से तुरंत ही जाम खुल गया था तो अभी निकल रहे। और यहाँ देखिए आधा इधर काम हो रहा है, अभी भी काम चल रहा है, और इधर आधा इधर कंप्लीट भी हो गया है काम, और आधा थोड़ा और आगे बाकी है। और उधर वाला भी पुल बहुत जल्दी कंप्लीट होने वाला है, तो उसमें ही आना है हम लोग को। फिर इस वाले पुल में कोई भी ध्यान नहीं देना, ना जाम में फंसने का झंझट रहेगा, ना किसी प्रकार का दिक्कत रहेगा। इस वाले पुल में आने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत भी करना पड़ता है, माल बहुत एकदम आराम आराम से लाद के आना पड़ता है, एकदम कम हाइट गाड़ी बना के लाना, एकदम कम हाइट गाड़ी बना के लाना पड़ता है ताकि गाड़ी सटे ना, इसीलिए। और अभी यहाँ पर लगा हुआ है जाम, पिछले 15 मिनट से हम लोग फंसे हुए, प्रशासन भी आ गया क्लियर कराने के लिए। और एक कार वालों को बहुत ज्यादा जल्दी रहता है, इसलिए इन लोग जाम लगाया, 3-3 लाइन कर दिया, जिसके कारण जाम लगा हुआ है। हमेशा इन लोग का गलती रहता है, क्योंकि पिकअप उधर भी है, पिकअप हम भी है और पिकअप पीछे भी है, लेकिन जितना भी है सारा लेन बाय लेन है। लेकिन पता नहीं कार वालों का कौन सा जल्दी रहता है, एकदम साइड में अलग लेन में या तो बीच से घुसते हैं, जिसके कारण देखिए यहाँ पर जाम लगा दिया है। 15 मिनट से ज्यादा हम लोग फंस चुके हैं जाम में, और किसी चीज का यहाँ पर जाम नहीं है, सिर्फ ये घुसने के कारण यहाँ पर जाम लगाया हुआ है। और यहाँ अभी जाम लगने के कारण ये है कि यहाँ एक आदमी गंगा नदी में डूब गया है, जिसके कारण यहाँ के लोकल लोग यहाँ जाम किए रोड। अभी सुधीर भाई आगे गए देखने के लिए, वो हमको बताए तो बोले कि थोड़ा सा आराम आराम से आना, क्योंकि आपको पता ही है कि जितना भी लाश वगैरह करना है सब कुछ पिकअप को ही पकड़ता है। तो यहीं पर भी रुके हुए हैं और इस वाले वीडियो को भी आज यहीं पर एंड कर देंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा माइंड डिस्टर्ब हो गया है। और डिस्टर्ब इसलिए हो गया क्योंकि आज दिन मेरा खराब है, ट्रिप पूरा खराब चल रहा है, इसलिए। तो इस वाले वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसा प्रॉब्लम अपनी जिंदगी में हमेशा आता है, तो इससे भागना नहीं है हमको। तो इस वाले वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you guys, love you guys. आप सबों का फुल सपोर्ट चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।